Hello civil engineers, myself Rahul Kohli, I am corporate trainer for you. I welcome to Reinforce digital platform. जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको कॉम्पैक्टर के बारे में एक specification दी थी, उसके डिफरेंट टाइप बताए थे, वो कहाँ पर यूज़ होता है, कैसे यूज़ होता है। तो आज आपके लिए मैं एक नई मशीन लेकर आया हूँ जिसका नाम है Concrete Mixer. आपने बहुत बार साइट पे देखा होगा कि मिक्सिंग के लिए आप मैनुअली भी करवाते हैं और मैकेनिकली भी करवाते हैं, मशीनरी के थ्रू भी करवाते हैं। तो उसमें कौन-कौन सी आपकी जो कंक्रीट मिक्स करने में आपकी कौन-कौन सी मशीन्स लगेगी, मैं आज आपको उसका ओवरव्यू दूंगा। एक आपने इस मशीन को साइट पर बहुत बार देखा होगा, ये सिर्फ आपका कंक्रीट मिक्स करने के लिए काम में आती है। इसमें क्या करते हैं, जो इसका ड्रम होता है, इस ड्रम में आप सैंड, एग्रीगेट और आपका सीमेंट यूज़ करके और वाटर यूज़ करके आप इसका एक पेस्ट बनाते हैं जिसको आप कंक्रीट कहते हैं। ये काम कैसे करता है, इसमें एक इंजन फिटेड होता है, डीजल इंजन फिट होता है। ये क्या है, इस ड्रम को रोटेट करता रहता है जिससे आपका कंक्रीट मिक्स हो जाता है। कुछ इसकी specification की बात कर लेते हैं। तो specification की बात कर लेते हैं तो सबसे पहले specification में आपका क्या क्या आएगा, इसके ड्रम्स के अलग अलग साइज आते हैं। ड्रम के साइज आपके सबसे ऊपर जो आपका मॉडल होता है वो आपका 1200 लीटर वाला भी आता है, आपका 560 वाला भी आता है, 480 वाला भी आता है और आपका 300 से 200 लीटर वाला भी आता है। जो जनरली यूज़ होता है आपका छोटे मोटे कंस्ट्रक्शन में या फिर साइटों पे, वो 300 से 200 लीटर वाला आपका यूज़ होता है। आज हम उसी का एक ओवरव्यू लेंगे कि ये क्या क्या काम करता है। इसका मिक्सिंग कैपेसिटी जो होती है, अगर आपका cubic feet में बात करें तो 10 से 7 cubic feet इसकी मिक्सिंग कैपेसिटी होती है। अगर आप पर आवर की बात करें तो ये 5 क्यूबिक मीटर आपका पर आवर ये आपका कंक्रीट निकाल देता है। फिर आप अगर इसकी इंजन की बात करें तो 2 हॉर्स पावर की इसकी single phase की एक मोटर लगी होती है जो इसको ड्रम को रोटेट करती है। इसकी ड्रम की स्पीड क्या होती है, वो होती है आपकी 20 से 22 RPM। फिर इसकी प्रोडक्शन रेट की बात कर लेते हैं। अगर कंपनी क्लेम करती है कि 6.8 आपका क्यूबिक मीटर पर आवर में नहीं निकाल देती है, पर अगर आप एक्चुअल इसको काम पे लेते हैं तो ये कम से कम 5 क्यूबिक मीटर ही निकाल पाती है। इसकी वेट की बात कर लेते हैं तो वो है आपका एक सौ तीस, एक सौ तीस के जी का इसका वेट होता है। फ्यूल कंजम्पशन की बात करें तो ये 1 लीटर पर आवर में ही कंजम्पशन कर देती है। अगर इसकी मंथली रेंट के बारे में बात करें तो हर स्टेट में अलग-अलग होगा, बट एक अगर मैं अनुमान लगाऊं तो ये आपका 1500 रुपये पर डे का ये चार्ज होता है, पर डे का 1500 रुपये चार्ज होता है। अब हम दूसरी मशीन के बारे में बात कर लेते हैं। जैसा आपका कंक्रीट मिक्स है, जो पहले वाली मशीन थी उसका क्या काम था, सिर्फ कंक्रीट को मिक्स करके निकाल देना और कास्टिंग पे छोड़ देना। पर ये मशीन क्या काम करती है, इसमें लिफ्ट लगी होती है। अगर आपको फर्स्ट फ्लोर पे आपकी स्लैब कास्टिंग है, सेकंड फ्लोर पे क-, कुछ काम है, थर्ड फ्लोर पे काम है, तब आपका लेबर क्या है पूरा उसको घूमकर जाना पड़ेगा। तो उसमें ये क्या काम में करती है कि ये लिफ्ट क्या काम करती है, जो कंक्रीट आप बना रहे हैं उसको इस लिफ्ट के थ्रू स्लैब पे डाल सकती है।
तो इस लिफ्ट में होता और क्या क्या है, ये इसी से अटैच होती है और ये इसकी कुछ specification देख लेते हैं हम। अगर हम इस लिफ्ट की बात करें तो ये कम से कम पचास फीट की ये इसकी हाइट होती है। नॉर्मल इसमें बारह एचपी का इंजन लगा होता है। अगर आपका फ्लोर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, जैसे दस दस मंजिल पे है, बारह मंजिल पे है, तो क्या होगा, इसका जो इंजन है वो चेंज करवाना पड़ेगा क्योंकि उसमें लोड ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि ऊंचाई ज़्यादा है, इस वजह से आपको जो उसका इंजन है वो चेंज करवाना पड़ेगा। जो इंजन का रिक्वायरमेंट होगा वो होगा आपका सोलह से सत्रह हॉर्स पावर का। इतना अगर आप इंजन लेते हैं तो वो आराम से दस दस फ्लोर पे, बीस फ्लोर पे ही वो ले जा सकता है। अगर इसका मॉडल की बात करें तो ये कम से कम एक लाख पैंतालीस हज़ार रुपये तक का इसका पूरा एक मॉडल आता है। जैसे कि आप इस फोटो में देख सकते हैं, ये लिफ्ट होती है, इसमें कंक्रीट इसमें मिक्स होके ऊपर स्लैब पे चले जाता है। अब ये आप सोच रहे हो कि ये तो सिर्फ एक ही जगह जा रहा है, इसको डालने के बाद भी हमको जो कंक्रीट होगा वो अलग अलग जगह पहुंचाना होगा, तो उसमें कौन सी मशीन यूज़ होती है, वो होती है ये वाली। इसका नाम होता है, इसका नाम है कंक्रीट हैंड ट्रॉली। इसको हम सिंगल व्हील ट्रॉली के नाम से भी जानते हैं। ये काम क्या करती है, जैसे कि मैंने पहले भी बताया, जैसे ये आपका मिक्स होकर यहाँ पर फ्लोर पे डाल देता है कंक्रीट को, तो वहाँ से ले जाने के लिए भी आपका कुछ ना कुछ इंस्ट्रूमेंट होना चाहिए जो आपको दूसरी जगह पर डाल सके, तो आपका ये वाली मशीन काम में आती है। तो इसका साइज़ क्या क्या होता है वो देख लेते हैं। इसका जो कैपेसिटी होती है वो सौ के जी भी आती है, डेढ़ सौ भी आती है, दो सौ भी आती है, ढाई सौ भी आती है। और इसकी जो कैपेसिटी अगर क्यूबिक मीटर में बात करें तो ज़ीरो पॉइंट टू क्यूबिक मीटर ये एक बार में देती है। अगर इसका प्राइस की बात करें तो चार हज़ार पाँच सौ रुपये से ये स्टार्ट होती है और अलग अलग मॉडल्स में जाती है, अलग अलग वेरिएंट टाइप में जाती है, तो इसके रेट उसी हिसाब से फिक्स होते हैं। फिर हम बात करते हैं ट्रांजिट मिक्सचर की, जिसको आप आरएमसी भी बोलते हैं, टीएम भी बोलते हैं। मैं एक चीज़ बता देता हूँ, ये पूरी मशीन को लोग बहुत से आरएमसी बोल देते हैं, पूरी मशीन को हम आरएमसी नहीं बोलते। इसके अंदर जो होता है वो होता है आरएमसी, रेडी मिक्स कंक्रीट, और पूरी मशीन को हम बोलते हैं ट्रांजिट मिक्सचर। यह काम क्या करती है, बैचिंग प्लांट से आपका कंक्रीट लेकर आती है, वो साइड पर छोड़ देती है। इसका सिर्फ लाने और ले जाने का काम होता है। और इसका जो ये आप इसका ड्रम देख रहे हैं, ये ऑलवेज घूमता ही रहता है, क्योंकि अगर ये एक जगह रुक जाएगा तो कंक्रीट इसमें सेट होने लग जाएगा, इस वजह से ये घूमता रहता है। इसमें दो इंजन लगे होते हैं, एक इसका गाड़ी का इंजन होता है और एक इसका ड्रम का इंजन होता है। इसकी कुछ और specification की बात करते हैं।
अब लोग कहते हैं इसके अलग अलग रेट होते हैं अलग अलग रेट इसके ग्रेड के हिसाब से चेंज होते हैं। जैसे कि एम फिफ्टीन का इसका अलग प्राइस होगा एम ट्वेंटी का अलग होगा एम ट्वेंटी फाइव का अलग होगा एम थर्टी का अलग होगा और मिक्स डिज़ाइन अलग होगा। इसी हिसाब से इसके रेट फिक्स होते हैं। अगर इसकी कैपेसिटी की बात करें तो पाँच से सात क्यूबिक मीटर की इसकी कैपेसिटी होती है। अलग अलग ड्रम भी आते हैं इसके अलग अलग कैपेसिटी भी आती है, पर एक मैंने एक फिक्स तौर पे एक बताने के लिए मैंने आपको पाँच से छः क्यूबिक पाँच से सात क्यूबिक मीटर वाला एक ड्रम लिया है। इसकी फ्यूल टैंक की बात करें तो फ्यूल टैंक इसका 300 लीटर का होता है। अब इसका अगर fuel consumption for front engine की बात करें, जैसे मैंने पहले बताया था, इसके दो इंजन होते हैं, जो एक ड्रम रोटेट कर, करवाता है और एक जो पूरी मशीन चलाता है। तो इसका जो फ्रंट इंजन होता है उसका ओवरेज आता है ढाई किलोमीटर पर आवर का आता है। फिर इसका जो रेयर इंजन का फ्यूल आता है वो कम से कम पाँच लीटर पर आवर आता है। इसका रेंटल चार्ज जो होता है वो मंथली होता है। वो मंथली कितना होता है उसका कम से कम डेढ़ लाख रुपए इसका मंथली होता है, जिसमें डीजल उसी उसी व्यक्ति का होता है जो इसको जो इसको रेंट पे लिया है, वो डेढ़ लाख रुपए से अलग है। फिर इसकी अगर प्राइस की बात करें तो प्राइस कम से कम इसका जो स्टार्ट होता है वो है आपका सोलह लाख बत्तीस हज़ार रुपये से लेके इसका स्टार्ट होता है और सत्ताईस लाख उन्यासी हज़ार रुपये तक का इसका जाता है। फिर दूसरी मशीन की तरफ चलते हैं। ये है आपका ट्रक माउंटेड कंक्रीट पंप, जिसको हम बूम प्रेशर भी बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट होता है, एक मशीनरी होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। ये काम क्या करती है, जैसे आरएमसी से, आरएमसी डायरेक्ट तो आपकी साइड पे जा नहीं सकती, फुटिंग की कास्टिंग पे जा नहीं सकती, स्लैब पे जा नहीं सकती, तो ये उसी कंक्रीट को उस साइड तक पहुंचाने का काम करता है। कैसे काम करता है, इसमें ये फोल्डेड आप देख रहे होंगे, ये फोल्डेड इसके पाइप्स होते हैं। मैं आपको दूसरी पिक्चर में दिखाता हूँ। ये इस तरीके से ये पूरा खुल जाता है और आपका यहाँ पर कास्टिंग हो जाती है। इसका कुछ specification की अगर मैं बात करूँ तो ये ओवर ओवरऑल हाइट जो इसकी होती है, ओवरऑल हाइट इसकी जो बूम प्रेशर की होती है वो बत्तीस मीटर की होती है। तो बत्तीस मीटर की होने की वजह से सबसे पहले हम इसको ध्यान में क्या रखना होता है, जो इसकी मशीन होती है उसके चारों जैक, चारों साइड के जैक खुले होने चाहिए, तभी जाके ये ऊपर की मशीन खुलती है। अगर आप इसके चारों साइड के जैक नहीं खोलेंगे तो गाड़ी पलटने का डर रहता है। इसी वजह से हम बूम प्रेशर का यूज़ करते हैं। हम अब इसका यूज़ भी कहाँ कहाँ पे करते हैं, जैसे रिटेनिंग वॉल होती है, बड़ी बड़ी वॉल्स हो गई, अब कोई लेबर चढ़ के वहाँ पर कंक्रीटिंग तो डाल नहीं सकता, आरएमसी खुद जाकर भी नहीं डाल सकती। इसी वजह से इस पाइप का यूज़ करते हैं। वो क्या करता है, उस मशीन, उस वॉल पर एक पाइप फिटेड पाइप लगा देते हैं जो कंक्रीट डालता रहता है। कुछ और इसकी specification की बात कर लेते हैं। फोर साइड जैक खुले होने चाहिए, फिर इसका जो फाइव फोल्ड होता है फिर वो खोलने चाहिए।
फिर आते हैं इसका वर्टिकल रीच की तरफ जाते हैं तो ये 25 से 36 मीटर के आसपास इसका वर्टिकल रीच पहुंच जाता है। आउटपुट की बात करें तो ये एक घंटे में 100 से 120 क्यूबिक मीटर ये निकाल देता है। प्रेशर की बात करें तो सिक्स छः से लेके नाइन एम पी ए तक इसका प्रेशर होता है। फिर एक दूसरी मशीन की बात कर लेते हैं जिसको हम आप कंक्रीट पंप की बात करते हैं, जिसको हम ट्रेलर पंप भी बोलते हैं। इसका काम क्या होता है, जैसे कि मैंने पिछली पहले भी बताया था कि आरएमसी आपका डायरेक्ट उस साइड पर नहीं पहुंच पाता जहां पर कास्टिंग करनी होती है। फर्स्ट फ्लोर पे आरएमसी कभी नहीं पहुंचेगी, तो उसको करने के लिए क्या काम करते हैं, एक इस तरीके से एक आपका पंप आता है जिसको कंक्रीट पंप बोलते हैं। क्या करते हैं, आरएमसी से इसका कंक्रीट निकलता है और ये आपका यहाँ पर पाइप फिटेड होता है। ये मशीन क्या करती है, प्रेशर लगाती है और अलग-अलग साइड्स पे जाकर ये इस तरीके से कंक्रीट डाल देती है। जैसे कि आप इसमें देख रहे होंगे, ये पूरा पाइप इसी से कनेक्ट होता है। अब इसकी कुछ specification की बात कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरीके से ये यहाँ पर गिरता है और ये पाइप के थ्रू आपका कास्टिंग होने के लिए चला जाता है। इसकी कुछ specification की बात करते हैं तो इसका आउटपुट जो है वो पर आवर में बहत्तर क्यूबिक मीटर ये निकाल देता है। इसका मैक्सिमम आउट मैक्सिमम आउटपुट, उसका जो प्रेशर होता है वो होता है आठ से दस एम पी ए तक। आज के लिए बस इतना ही। जैसे मैंने आज वीडियो में बताया आपको कि कंक्रीट आपका Concrete Mixer आपका क्या काम करता है, आरएमसी क्या काम करता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.